Hello everyone, this is Noor और आज हम पढ़ने वाले हैं 9th standard का फर्स्ट चैप्टर ऑफ Algebra जिसका नाम है सेट। तो गाइस, जैसे कि मैंने बताया आपको, आज हम करने वाले हैं 9th standard Algebra का फर्स्ट चैप्टर कॉल्ड सेट। तो सबसे पहले जान लेते हैं सेट है क्या। किसी भी चीज़ को जब आप कलेक्ट करें और उसको ईजीली आप गिन पाए तो उसे हम क्या कहते हैं, सेट। या हम कुछ इस तरह से कह सकते हैं, a set is a collection of definite numbers. A set is a collection of definite numbers. Easily ये इसका डेफिनेशन हो सकता है। इसके अलावा हम जानेंगे कि Sets किस तरह से लिखा जाता है, मेथड ऑफ राइटिंग Sets क्या है। उससे पहले जान लेते हैं इस Sets की टाइप्स कितनी है। इसकी चार टाइप्स है। यहाँ पर देखिए चार टाइप्स दी हुई है। वो चारों टाइप्स कुछ इस तरह से, एक है फाइनाइट सेट, एक है इनफाइनाइट सेट, एक है सिंगल सेट और एक है नल सेट। सबसे पहले जानते हैं फाइनाइट सेट क्या होता है। Finite set are set in which जो सेट के नंबर्स है, जो एलिमेंट्स है, उसको हम गिन सके, वो फाइनाइट हो। अगर कोई बोले कि a, a is a number which is natural and which is smaller than 10। अब आप देखिए नेचुरल नंबर स्टार्ट्स फ्रॉम 1 और क्योंकि बोला गया है लेस देन 10, तो वो कौन से होंगे, 1 2 3 4 5 6 7 8 9। इसका मतलब उसे हम इजीली गिन सकते हैं, तो वो क्या होगा, फाइनाइट नंबर। अगर इनफाइनाइट सेट की बात हो तो अगर कोई बोले होल नंबर्स, मुझे पता है होल नंबर कहाँ से स्टार्ट होते हैं, ज़ीरो से, पर कहाँ ख़त्म होते हैं क्या मैं वो जानता हूँ। अगर कोई बोले नेचुरल नंबर स्टार्ट होते हैं 1 से, पर कहाँ ख़त्म होते हैं मैं जानता हूँ नहीं। तो ऐसे Sets जो होते हैं जिनको हम पता नहीं लगा सकते, जो अनकाउंटेबल है, उसे क्या कहा जाता है, इनफाइनाइट सेट। अगर कहा जाए सिंगलटन सेट, अगर कहा जाए सिंगल सेट, सिंगलटन सेट, ऐसा नंबर बताइए जो ना ही प्राइम है ना ही कंपोजिट। ऐसा कौन सा नंबर है? ऐसा एक ही नंबर है 1, जो ना ही प्राइम है ना ही कंपोजिट। तो उस सेट में एक ही नंबर रहने वाला है, दैट इज 1। तो वो क्या होगा, singleton set. Null set, null set क्या होता है? ऐसा सेट जिसके अंदर कोई नंबर ना हो, ज़ीरो भी ना हो। ऐसा नंबर, ऐसा सेट जिसके अंदर कोई भी नंबर ना हो, ज़ीरो भी ना हो, उसे क्या कहा जाता है, नल सेट। इसको डिनोट कुछ हम इस तरह से करते हैं, क्योंकि बीच में रखने के लिए कुछ नहीं है, तो हम इस तरह से ज़ीरो को रख के काट देते हैं। अदरवाइज़ हम इसको, इस ब्रैकेट को हम खाली ही छोड़ देते हैं। इसे क्या कहा जाता है, नल सेट। तो होपफुली आप समझ गए होंगे कि what are finite set, infinite set, singleton set and null set. अब हम थोड़ा और नीचे आते हैं और कुछ पुरानी चीज़ें जो हमको आती है फिर भी हम एक बार ब्रशअप कर लेते हैं ताकि हमारे काम आए फटाफट। सबसे पहले natural number. Natural number starts from 1। कभी भी याद रखना, नेचुरल नंबर मतलब पॉजिटिव नंबर, एक से चालू होते हैं और पता नहीं कहाँ जाकर ख़त्म होते हैं। होल नंबर पूरा नेचुरल नंबर इसके अंदर आता है, ये ज़ीरो से चालू होता है, एक नंबर एक्स्ट्रा है इसमें नेचुरल नंबर से, अंडरस्टैंड। अब इंटीजर्स, इंटीजर्स मुझे पता नहीं माइनस में कहीं से चालू होता होगा और, और ये जाता है प्लस में भी, ये कहाँ जाता है प्लस में भी, पता नहीं कहाँ तक चलता रहेगा। रैशनल नंबर, रैशनल नंबर वो नंबर्स होते हैं जो पॉइंट्स में होते हैं या अपॉन में होते हैं, वो सारे नंबर रैशनल नंबर। और रियल नंबर, रियल नंबर में मेरा नेचुरल नंबर भी आता है, पूरा का पूरा होल नंबर भी आता है, इंटीजर्स भी आता है, रैशनल नंबर्स भी आता है। ये चारों चीज़ें मेरी रियल नंबर में आती है। मतलब जितने भी मैथ्स मैं करता हूँ they all are real numbers. तो होपफुली आपको ये समझ में आया होगा। सबसे पहले स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं। प्रैक्टिस सेट शुरू करने से पहले हम लोग देख लेते हैं कि what are the method of writing set. Set को किन किन मेथड से लिखा जा सकता है। देर आर टू मेथड। एक को कहा जाता है लिसनिंग मेथड और रोस्टर मेथड। उसके अलावा जो दूसरा होता है उसे क्या कहा जाता है रूल मेथड। किसी एक सेट को हम इन दो मेथड से लिख सकते हैं। देखिए जहाँ पर एक पहला एग्जाम्पल जो है यहाँ पर वो बिल्कुल क्लियर दिया हुआ है कि A, A is a set of 2 4 6 8 10 12 14। एक, एक सेट है जिसके अंदर एलिमेंट्स कौन कौन से हैं, ये अंदर वाले जो भी है इन्हें हम एलिमेंट्स बोलते हैं। तो कौन कौन से एलिमेंट्स हैं, 2 4 6 8 10 12 14। ये सारे नेचुरल नंबर्स हैं, आप लोग देख रहे होंगे ये सारे नेचुरल नंबर है। नेचुरल नंबर स्टार्ट्स फ्रॉम 1, तो ये सारे नेचुरल नंबर है। ये सारे इवन नंबर्स है। देखिए 2 के टेबल में आ रहे हैं 2 4 6 8 10 12 एंड 14, और 14 के आगे नहीं है, मतलब these they, they are the number less than 15। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर मैं इस तरह से लिखूंगा in set A X is an element, इसको पढ़ा इस तरह जाता है, X is an element where X is even natural number less than 15। तो इसको मैं एक जुमले में, एक सेंटेंस में इसको, इस चीज़ को डिनोट कर सकता हूँ कि x is an even nat-, natural number less than 15, ज़्यादा 15 से बड़ा है नहीं और सारे के सारे नेचुरल नंबर है, इवन नंबर है, मतलब मैंने उसे वहाँ पर कंप्लीटली वेरीफाई कर लिया। तो ये क्या होगा, रूल मेथड, वो है रूल मेथड, ये था रोस्टर मेथड जो पूरा आपको फैला के लिखना है, राइट, और सेंटेंस में लिखना है, वो है रूल मेथड। अब यहाँ देखिए एक चीज़ रूल मेथड में दी हुई है, इसको हमको रोस्टर में या लिसनिंग में लिखना है। It is X, B is set where x is element and where x is a perfect square number between 1 to 20। तो इसका मतलब ये कुछ इस तरह से बनेगा, बी एक सेट बनेगा और 1 से 20 के बीच में जो परफेक्ट स्क्वायर है, जिनके स्क्वायर रूट परफेक्टली निकल जाते हैं, जैसे कि वन, 1 का स्क्वायर रूट 1 होता है, 2 नहीं है, 3 नहीं है, 4, 4 का स्क्वायर रूट 2 होता है, 4 के बाद में है 9, 9 का ती-, 3 होता है, 9 के बाद में है 16, 16 का 4 होता है, इसके बाद में है 25, मुझे लेस देन 20 चाहिए, तो ये मेरा बनेगा सेट।
One is a perfect square of square root of one, four is a perfect square of two, nine is a perfect square of three, sixteen is a perfect square of four. अगर ऊपर जाऊंगा ट्वेंटी फाइव पर चला जाऊंगा तो मेरे को यहाँ पर क्या चाहिए, लेस देन ट्वेंटी। आया समझ में? अब यहाँ देखो ए ई आई ओ यू, तो सबसे पहले कुछ लिखने से पहले ये सी है तो मैं लिख दूंगा सी is x लिखूँ या वाई लिखूँ या जेड लिखूँ, X where X is vowel, X is vowel in English alphabets, in English alphabets. Hopefully आपको ये समझ में आया हो। अब आगे बढ़ते हैं हम लोग। देखिए यहाँ पर बोला है D is a set where Y is an element and where Y is a colour in the rainbow. Y क्या है, एक एलिमेंट है डी का, और वो क्या है, रेनबो का कोई एक कलर। आपको पता है रेनबो में कितने कलर हो सकते हैं, इसका मतलब डी क्या क्या हो सकता है हमको लिखना है। विबग्योर में क्या होता है, सबसे पहले वॉयलेट, उसके बाद में इंडिगो, उसके बाद में ब्लू, उसके बाद में ग्रीन, उसके बाद में येलो, उसके बाद में ऑरेंज, उसके बाद में रेड। ये one two three four five six seven, these are the VIBGYOR, right? V I B G Y O R, VIBGYOR. ये क्या है, seven colour of the rainbows. तो इस तरह से लिखेंगे। यहाँ पर दिया हुआ है X, where X is an integers which is bigger than minus three and smaller than three. तो इंटीजर से मतलब माइनस में भी होगा, प्लस में भी होगा, जीरो भी आएगा, लेकिन वो माइनस थ्री से बड़ा है। माइनस थ्री से बड़ा क्या होता है, minus two, minus one, zero, one, two. क्या मैं थ्री लिखूंगा? नहीं, वहाँ बोला है तीन से छोटा। तो इसको कैसे लिखेंगे, पी इज इक्वल टू और इसे ब्रैकेट के अंदर ख़त्म, पी लिखूंगा और ब्रैकेट के अंदर ये लिख दूंगा जो ग्रुप बन रहा है। उसके बाद में यहाँ पर देखिए M, M is one, eight, twenty seven, sixty four, one twenty five and continue. इसका मतलब it is a infinite set. अब यहाँ पर one is a cube of one, eight is a cube of two, twenty seven is a cube of three, sixty four is the cube of four, one twenty five is the cube of five. इसका मतलब ये क्या है, नेचुरल नंबर का क्यूब। ठीक है, इसको कैसे लिखूंगा मैं, M, M is, X is element of M where X is cube of Cube of natural numbers. Natural numbers का क्या है भैया? क्यूब है। बस इतना ही करना है और कुछ भी नहीं। होपफुली आपको अच्छी तरह से समझ में आया, आया होगा, क्योंकि अब हम हमारी एक्सरसाइज चालू करने वाले हैं। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए सबसे पहले। तो here we start the exercise 1.1 of, uh, first chapter set. यहाँ पर देखिए सबसे पहले क्या दिखा हुआ है, set of even natural numbers. तो ये फाइनाइट नहीं, ये इनफाइनाइट होने वाले, पता नहीं हमें नेचुरल नंबर कहाँ तक है और इवन नेचुरल नंबर। तो सबसे पहले मैं कुछ इस तरह से लिखूंगा, let A be the set of even natural number. ये लिखना ज़रूरी है दोस्तों। तो ए हो गया मेरा वाला सेट। अब वो कौन से होते हैं even natural number? Start from 2, 4, 6, 8, 10 और डॉट डॉट डॉट, क्योंकि पता नहीं कहाँ तक, वहाँ तक मैं लिखने वाला हूँ नहीं। Set of even prime number from 1 to 50। अब यहाँ देखिए बोल रहा है इवन भी और प्राइम भी। इवन मतलब दो के टेबल में आता होगा और प्राइम मतलब जो सिर्फ और सिर्फ खुद के टेबल में आया। तो एक ही ऐसा नंबर है जो इवन भी है और प्राइम भी है, विच इज़ 2। तो यहाँ पर let, let B be the, this is my answer, let B be the set of even prime numbers. ठीक है, और ऐसा कौन सा नंबर है हम लोग जानते हैं 2। तो यहाँ पर क्या आएगा, B is equal to 2। इसे ही कहा जाता है सिंगलटन सेट। अब देखिए set of negative integers, negative integers are unlimited, we know that. तो यहाँ पर मैं सबसे पहले आंसर में क्या लिखूंगा, let C be the set of negative integers, right. और negative integer starts from minus one, तो A is equal to minus one, minus two, minus three, minus four and so on. 7 basic sound of sargam. Let D be the 7 basic sounds of sargam, right. देखते हैं कि वो कौन से बनते हैं। तो therefore D will be what, सा, रे, गा, मा, पा, धा, नी, और फिर से आता है सा। 1 2 3 4 5 6 7। होपफुली आपको यह समझ में आया हो। Please take a screenshot of it.
Now we go for the question number two. देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू क्या है। It's write the following symbolic statement in words. यहाँ पर सिंबॉलिक स्टेटमेंट्स दी हुई है, हमें उसे वर्ड में लिखना है। सबसे पहले दिया है फोर अपॉन थ्री, ये ई का मतलब है element, element of rational number. तो हम इसे कैसे लिखेंगे, four upon three is an element of rational number. Okay, second वाला देखिए, सेकेंड वाला क्या है, minus two is not an element of natural number, right. तो इसे कैसे लिखूंगा, minus two is not an element of natural numbers. Okay, इसके बाद वाला देखिए, यहाँ पर write the following statement in the listening method. यहाँ पर दिखा हुआ है all month in India Indian solar system. तो ये मंथ आपको याद करने पड़ेंगे, चैत्र, वैशाख, ज्येष्ठ, अषाढ़, श्रावण, भद्र, अश्विन, कार्तिक, अरग्यन, पाउस, मघ और फाल्गुन। ये अगर याद है तो लिख सकते हैं आप, वैसे ऐसा क्वेश्चन जल्दी आता है नहीं। उसके बाद में देखिए letters in the word complement, तो कोई भी जो वर्ड रिपीट हो रहा है उसे मुझे वापस, जो अल्फ़ाबेट रिपीट हो रहा है मुझे वो वापस नहीं, वो लेटर मुझे वापस नहीं लिखना है। Like A is equal to, सबसे पहले मैंने लिखा C O M P L E M E, मैं वापस नहीं लिखूंगा, एन एन टी, जो रिपीट हो रहा है स्पेलिंग के अंदर मुझे उसे वापस नहीं लिखना है। तो लास्ट क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन नहीं, इसके बाद में भी क्वेश्चन है मगर सेम है, नहीं समझ आए तो पूछिए, मैं बताऊंगा। Set of human sensory organ, कौन कौन से ह्यूमन सेंसरी ऑर्गन होते हैं हमारी बॉडी में? There are five sensory organ in human body which are, सबसे पहले होता है skin, then nose, then eyes, tongue and ear. तो ये है पांच सेंसरी ऑर्गन। तो ये एक बार आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इसके बाद में लास्ट सम है वो हम लोग करेंगे। Now we go for the question number five, the last question of this exercise of chapter set. देखिए यहाँ पर बोला है write the following set using rule method. इससे पहले हम लोगों ने रोस्टर मेथड किया था, अब रूल मेथड करना है। लिसनिंग मेथड या रोस्टर मेथड को हमने पहले किया था, अब ये रोस्टर मेथड में दिया हुआ है, इसे रूल मेथड में करना है, राइट। पहला है A is a set where 1, 4, 9, 16, 25, 36, 49, 64, 81 and 100 are there. All these are square. ठीक है, तो मैं क्या लिखूंगा, A is a set of perfect squares of One to hundred. One to hundred के बीच में जो परफेक्ट स्क्वायर है आप देखेंगे यही है, इनके अलावा कोई भी नहीं है। इसके अलावा कुछ और भी लिखा जा सकता है कि square root of A is a set of square root of one to ten भी लिखा जा सकता है, या natural number less than ten भी लिखा जा सकता है। इसके अलावा मैं लिख सकता हूँ A is a set of square root of natural number less than ten, ये भी लिखा जा सकता है। लेकिन सबसे आसान मुझे ये लगता है मैं ये लिखा हूँ, आप कुछ और भी लिख सकते हैं, स्कूल में शायद कुछ और लिखा जाए। यहाँ पर देखिए B is a set of what multiple of six less than forty nine या फिफ्टी भी बोल सकता हूँ मैं। तो B is a set of multiple of six less than fifty या फोर्टी नाइन, क्योंकि ना फोर्टी नाइन है ना फिफ्टी है, है तो फोर्टी एट ही मल्टीपल ऑफ सिक्स। उसके बाद में सी, सी में क्या है, S M I L E, मैं लिख सकता हूँ C is a set of alphabet in word smile. C is a set of alphabets in word smile. Okay, then D, D is a day of a week. D is a set of a day of a week. D is a set of a day of week. एक हफ्ते का कोई दिन हो सकता है तो ये सारे दिन होंगे। Then A E T, अब मैं लिख सकता हूँ X is a set of alphabet in T और ईट, दोनों भी लिख सकता हूँ मैं। तो यहाँ पर मैं लिखने वाला हूँ X is a set of alphabet in word, भाई मैं तो टी लिखूंगा because I desperately need it T. तो please take a screenshot. Thank you for watching this video. और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंड्स से शेयर कीजिए। Thank you.